मुक्तार की मौत की बात में सीम योगी आदितिनाथ ने अपने आवास पर बैठक बुलाई है जिसमें आधिकारियों को मुक्तार अंसारी की मौत को गई थी उसके बात में कई जगा पर हमने रेखा वो तस्वीरे भी सामने आई जहां पर प्रिशासन की तरफ से फ्लैक सुरक्षा के चाक चौबन इंतिजाम किये गए हैं और तीन जिले ऐसे जहां पर धारा 144 भी लगाई गई हैं यह तस्वीरे आप देखें यह देर रात की तस्वीरे हैं और आप जानकारी ये भी सामने आ रहे हैं कि मुख्यमंतरी योगी आदितिनाथ ने तमाम ना हो इसस सुनिश्चित करने के अधिकारियों को निर्देश दे दिये हैं तस्वीरे आप देखें चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनाथ हैं और कल आट पज़े के करीब मुक्तार अंसारी की तब्यद बिगडी थी उसके बाद में जब अस्पताल ले जाया गया तो दॉक्टर भी मौचूद रहेंगे अभी देख घंटे पंचुनामा भरने में लगेगा और उसके बाद में पोस्मॉटम की प्रोसेस भी शुरू हो जाएगे लगभग दस बजे तक मुक्तार की बौडी को पुलिस तुरक्षा के बीच में रखा जाएगा मैडिकल कॉलिज उसे गाजेपुर रवाना किया जाएगा शब और उसके बाद में उसे सीधा कब्रिस्तान लेजा कर सुपुद्रे खाक किया जाएगा तो एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं डेड़ घंटा पंचुनामा भरने में लगेगा और उसके बाद में पोस्मॉटम होगा और तो चप्पे चप्पे पर धारा 144 लगा दी गई है एक तरफ सुरक्षा काफी ज़ड़ा कड़ी कर दी गई तो वहीं दूसरी तरफ अब जो जानकारी सामने आ रही है उसमें पंचुनामा भरने के बाद में पोस्मॉटम किया जाएगा बुक्तार अंसारी का शब गाजीपूर में ले जाया जाएगा और कालीबा कबरिस्तान दफनाया जाएगा प्रिशासली कबरिस्तान का नेरिक्षण भी कर दिया है और मोहबदाबाद के कालीबा कबरिस्तान में शब का सुपुद्रे खाक किया जाएगा पोस्मॉटम के ब बाफिया मुक्तार की मौत की बाद में पुलिस प्रिशासन काफी ज़्दा अलर्ट परे गाजेपूर में पुलिस का फ्लाइक मार्श किया है। में सुरक्षा काफी जदा कड़ी कर दी गई है धारा 144 लगाई गई है और चपे चपे पार पुलिस वाल तैनात किया गया है